नमस्ते दोस्तों, jjk Manga Ch 257 में ये बताया गया है कि Yuji sukuna का ट्विन है। अब मुझे पता है आप ये सोच रहे होंगे कि ऐसा कैसे हो सकता है। तो Actually जब Culling Game start हुआ था तो तब से बहुत कम ही बट कुछ थ्योरीज चल रही थी कि Yuji sukuna का भाई हो सकता है, लेकिन इस वाले चैप्टर में ऐसा हुआ, काइंड ऑफ आप कह सकते हो। और इसीलिए आज मैं आपको इस वीडियो में ये सब अच्छे से explain करके बताने वाला हूँ और मैं इस वीडियो में सिर्फ कुछ कुछ ही मांगा पैनल शो करूँगा। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब लास्ट चैप्टर में Yuji sukuna को एक ब्लैक फ्लैश मारता है और चैप्टर 257 शुरू होता है एक ब्लैक फ्लैश से, ओ sorry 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 flashback से, जहां पर sukuna और उरामे Yuji के बारे में बात कर रहे हैं। उरामे sukuna से पूछती है कि Yuji एक नॉर्मल ह्यूमन होने के बावजूद भी इतना स्ट्रांग क्यों है। तो sukuna बोलता है, अच्छा Yuji वो तो मेरा Twin Brother है जिसको मैं अपनी माँ के पेट में खा गया था। मतलब सच में sukuna खुद ये रिवील करता है कि Yuji मेरा Twin Brother है और मैं उसको अपनी माँ के पेट में खा गया था ताकि मैं भूख से ना मरूं। और पता नहीं कैसे बट मेरे ट्विन की डेड सोल केंजाकू तक पहुंच गई और उसने Yuji को बनाया। और इसको गेगे ने ऐसे रिवील किया कि जिसमें sukuna चिल होकर ये बता रहा है। और गेगे चाहता है कि हम ये रिवील बिना किसी क्वेश्चन के डाइजेस्ट कर लें, मतलब कि कहानी के एंड होने तक हमें ये पता नहीं चल पाएगा कि आखिरकार sukuna ने जब वो अपनी माँ के पेट में था तो उसने कैसे अपने ट्विन को खा लिया। और दूसरी चीज़ कि sukuna तो अपनी माँ के पेट में था ना, तो कैसे ये चीज़ याद है उसे। और चलो मान लिया कि sukuna एक बहुत ही बड़ा तोप है या फिर वो पैदा ही कर्ज था, इसी वजह से ऐसा हुआ। तो भाई गेगे आप हमें ये बताइए कि जब आप अपनी माँ के पेट में थे तो क्या आपको भूख लगी थी? भाई उस टाइम पे जब माँ कुछ खाती है ना तो उस फूड की हाफ एनर्जी या फिर हाफ प्रोटीन पेट के अंदर बच्चे को मिलता है। सो ऐसा तो हो ही नहीं सकता ना। और चलो मैं इस बात को भूल भी जाऊं, ठीक है, तो जब sukuna ने अपने ट्विन को खा लिया था तो कैसे उसकी डेड सोल केंजाकू के पास पहुंच गई?
कुछ भी, कुछ भी।
अब जो भी हो, हम ये कह सकते हैं कि sukuna के Twin Brother का रीइंकार्नेशन Yuji है, तो इसीलिए Yuji को sukuna का भाई मान सकते हैं। और जो थ्योरीज चल रही थी कि sukuna का कोई Twin Brother था जिसको sukuna ने मार दिया या फिर खा लिया, इसीलिए sukuna के दो मुंह, चार आंखें और चार हाथ हैं, तो इसीलिए वो थ्योरी भी सच प्रूफ हो गई। लेकिन अब आप सोच रहे होंगे कि क्या फिर Yuji के पास sukuna जैसी पावर्स हैं जिसको वो यूज़ कर सकता है, तो ये चीज़ आपको चैप्टर में आगे पता चल जाएगी। अब चैप्टर को आगे explain करने से पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि Yuji sukuna का ट्विन है, ये बात सिर्फ उरामे को पता है। और इस टाइम उरामे हकारी से फाइट कर रही है जिसको भगवान जाने कब तक चलेगी। अब आते हैं चैप्टर में और इसी के साथ फ्लैशबैक खत्म होता है और हमें दिखाया जाता है Yuji और sukuna की बैटल, जहां पर Yuji ने कंसिस्टेंटली दो ब्लैक फ्लैश sukuna पे मार दिए हैं और यहाँ पर अब यूजी अनगिनत ब्लैक फ्लैश मारने वाला है, मतलब देखकर तो ऐसा ही लगता है। और sukuna Yuji को पिलर पर फेंकता है और वो उस पिलर को पकड़कर काट देता है। हाँ, यूजी ये करता है और पिलर का टुकड़ा यूजी sukuna पर फेंकता है। और इसके आगे नरेटर ये बताता है कि यूजी के पास अभी फ़िलहाल के लिए कौन-कौन सी कर्स टेक्निक है, जिसमें पहला तो ब्लड मैनिपुलेशन है जिसको यूजी ने डेथ पेंटिंग कंज्यूम करके एक्वायर करी होंगी, और दूसरा sukuna की कर्स टेक्निक मिजुशी, मतलब कि स्लैशिंग। तो ऐसा हो सकता है कि यूजी sukuna का डोमेन भी यूज़ कर ले, मतलब sukuna भी सोच रहा होगा कि मजाक बना के रखा है, पहले तो स्लैशिंग यूता ने एक्वायर कर ली और अब ये ब्रैट यूजी। उसके बाद यूजी ने जो पिलर फेंका था उसी के सहारे यूजी sukuna का पैर पकड़ता है और वहीं पर स्लैशेस मारने लगता है, मतलब पैर को भी उस टेक्निक से काटना शुरू कर दिया। मतलब यूजी तो पूरा प्लान बना के आया होगा कि आज तो sukuna को लंगड़ा करके मारूंगा। sukuna टाइम रहते ही यूजी पर अपने स्लैशेस से हमला करता है और यूजी को sukuna के स्लैशेस से घंटा फर्क नहीं पड़ता। मतलब फाइनली ऐसा लग रहा है कि यूजी ही मेन कैरेक्टर है। अब भले ही यूजी को स्लैशेस sukuna मार रहा था, बिना किसी टाइम वेस्ट किए यूजी फिर से sukuna को एक और ब्लैक फ्लैग जड़ देता है। मतलब ये है अवेकन यूजी। अब sukuna भी समझ गया था कि यूजी के पास मेरी टेक्निक है, बट तब भी sukuna और यूजी की टेक्निक में बहुत ज़्यादा फर्क है, क्योंकि वो दोनों अलग-अलग युग से बिलोंग करते हैं और साथ में डिफरेंट रिप्रेजेंटेशन ऑफ यूज़र, इसका भी फ़र्क आता है। तो sukuna हैरान हो जाता है कि यूजी अभी ये कैसे यूज़ कर पा रहा है जो कि ये अभी अभी सीखा है। मतलब इस तरह की टेक्निक जो कि ये अभी अभी सीखा है इसे ऐसे यूज़ कर रहा है जैसे ये कुछ भी ना हो। मतलब इस पॉइंट पर तो sukuna को इतना प्लॉट आर्मर मिल गया था ना कि sukuna भूल गया था कि यूजी मेन कैरेक्टर है, क्योंकि भाई gojo जा चुका है, अब यूजी को शाइन होने का मौका तो मिले। बट स्टिल sukuna को रियलाइज होता है कि यूजी की टेक्निक का जो आउटपुट है वो बहुत लो है। फिर हमें एक इनो का फ्लैशबैक दिखाया जाता है जिसमें इनो gojo, शोको और इचिजी से परमिशन ले रहा है नानामी का कर्स टूल यूज़ करने के लिए। तो gojo भी बोलता है कि नानामी सबसे ज़्यादा तुम पर भरोसा करता था, तो ज़्यादा शर्माओ मत, ले लो। और ये फ्लैशबैक इसीलिए दिखाया जाता है क्योंकि बैटल में अब इनो एंटर करता है और फिर इनो अपनी कर्स टेक्निक को यूज़ करके एक ड्रैगन समन करता है और sukuna पर अटैक करता है, बट sukuna अपने स्लैशेस से उसे ईजिली काट देता है। इसके बाद फिर इनो sukuna पर नानामी के कर्स टूल से हमला करता है और sukuna उस टूल को अपने पैर से रोक लेता है, बट तभी पीछे से यूजी आता है और sukuna को एक और ब्लैक फ्लैश मारता है। मतलब यूजी sukuna से ब्लैक फ्लैश से ही लड़ सकता है, अब तो ऐसा ही हो गया। और sukuna भी सोच रहा होता है कि यूजी तो ऐसे ब्लैक फ्लैश मार रहा है जैसे कि ये कुछ हो ही ना।
और इसी बात से sukuna गुस्से में आ रहा है कि धीरे धीरे यूजी ग्रो होके उससे फाइट करके उसके लेवल पे आ रहा है। और हाँ, इनो जो लड़ रहा होता है ना, तो उसका हो गया, टाटा बाय बाय हो गया उसका।
खत्म।
अब फिर यूजी sukuna को पीटने आता है, बट sukuna अपने स्लैशेस ग्राउंड पे मारता है यूजी को डिस्ट्रैक्ट करने के लिए। और फिर sukuna यूजी को एक पंच करता है और फिर यूजी sukuna का पंच पकड़ता है और उसे पंच मार के उसको दीवार में भिड़ा देता है। यूजी sukuna की अब बैंड बजाने वाला है। और फिर वही यूजी sukuna की तरफ बढ़ता है, sukuna यूजी को स्लैशेस मारता है जिससे यूजी को फर्क नहीं पड़ता, और फिर आगे बढ़ता है और एक और ब्लैक फ्लैश मारने के लिए तैयार होता है। अब यहाँ से ध्यान देना क्योंकि बैटल और ज़्यादा इंटेंस होने वाली है। तो sukuna क्या करता है कि वो यूजी का हेड पकड़ता है और उसकी फेस की राइट वाली आईज में स्लैशेस मारने लगता है sukuna, जिससे यूजी की राइट साइड का फेस तो लिटरली छिल चुका होता है, उसकी राइट आंख भी चले गई, बट तब भी उस पेन को इग्नोर करके एक और ब्लैक फ्लैश यूजी मारता है। और ये तो आपको पता ही होगा कि ब्लैक फ्लैश कोई भी इंटेंशनली यूज़ नहीं कर सकता, बट यहाँ पर यूजी ब्लैक फ्लैश तो ऐसे मार रहा है जैसे कि ये नारुतो का शैडो क्लोन जुत्सु होगा। और ये देखकर sukuna की सच में किलस जाती है और बोलता है कि अबे तू ब्रैट कहीं के। और तभी sukuna के फेस पे नानामी का कर्स टूल इनो देकर मारता है और इनो तो डन हो ही चुका है, तो ये उसका एक आखिरी बार था। और आप बिलीव नहीं करोगे, भले ही इससे sukuna को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बट इससे यूजी को टाइम मिल जाता है एक और ब्लैक फ्लैश प्रिपेयर करने का। और फिर इनो कहता है, मुझे लगता है मैंने बहुत अच्छा काम किया है, इससे sukuna को बहुत ज़ोर से मारना यूजी। और इसी के साथ इतादोरी यूजी रियोमेन sukuna को 8 कंसेक्यूटिव ब्लैक फ्लैश मारता है, जिसमें लास्ट चैप्टर में एक और, और इस वाले चैप्टर में 7 ब्लैक फ्लैश मारता है यूजी sukuna पर। और साथ में जो नानामी का रिकॉर्ड था 4 कंसेक्यूटिव ब्लैक फ्लैश मारने का, वो तो इस चैप्टर में तोड़ ही दिया यूजी ने। और अगले चैप्टर के लिए कोई ब्रेक नहीं है, तो मेरे सूत्रों के हिसाब से 21 अप्रैल शायद से जुजुत्सु काइसेन का अगला चैप्टर आ जाए। और आखिरी में एडिटर कमेंट करके कहता है कि Yuji become equal to the king and surpassed him, मतलब एडिटर कहना चाहता है कि यूजी किंग के बराबर आ चुका है और उसे सरपास कर दिया है। अब वो किंग ऑफ कर्सेस की बात कर रहा है यहाँ पर, जिसे यूजी ने सरपास कर दिया है। अब इस चैप्टर में बहुत सारी चीज़ें रिवील हुई। पहला, यूजी इतादोरी इतना स्ट्रांग क्यों है और उसका रीज़न, और sukuna का पास्ट जिससे कुछ चीज़ें explain हो जाती हैं, और यूजी की ट्रू कर्स टेक्निक। अब देखिए, ये भी बताया गया है कि sukuna को यूजी ने सरपास कर दिया है, बट ये भी नहीं बताया कि किस चीज़ में सरपास किया है। तो मेरे हिसाब से पावर में सरपास कर दिया है, बट नॉट इन एक्सपीरियंस. अब मेरी थ्योरी ये है कि sukuna अब वैसे भी बहुत ज़्यादा डैमेज हो चुका है और आरसीटी भी यूज़ नहीं कर सकता, उसके दो लेफ्ट हैंड कट चुके हैं और साथ में उसका हार्ट भी बीट नहीं कर रहा, जो कि वो अपनी कर्ज एनर्जी से बीट करवा रहा था ज़बरदस्ती, और वो हर ब्लैक फ्लैश खाने की वजह से उसका कर्ज्ड आउटपुट भी लो होते जा रहा है और उसी के वजह से मेगुमी की बॉडी पे उसका जो कंट्रोल है वो लूज होता जा रहा है। तो आप खुद सोचो sukuna आप क्या ही कर सकता है इस सिचुएशन में। तो मुझे लगता है वो तेनगेन को खुद से मर्ज कर लेगा। और साथ में मांगा में जो बैकग्राउंड में जो भी चल रहा है ना उसके बारे में बात कर लेते हैं कि जिसमें लारोई और मेगुएल सेफली बैटलफील्ड से निकल चुके हैं और यूता तो भाई उसका डोमेन क्या टूटा वो फिर से आया ही नहीं। और हाँ, यूजी अब फाइनली मेन कैरेक्टर वाले काम कर रहा है और sukuna को मार खाते हुए देखकर मुझे बहुत मज़ा आया। और एज अ gojo फैन मैं अब इतादोरी यूजी का फ़ैन भी बन चुका हूँ। बट बट अब गेगे आकुतामी वही ना कर दे कि इस वाले चैप्टर में यूजी इतादोरी को हाइप अप कर दिया और अगले वाले चैप्टर में sukuna ने इसको चॉप्ड कर दिया, तो इससे मज़ा नहीं आएगा क्योंकि वही साइकिल रिपीट होती रहेगी। और gojo सेंसे ने सही कहा था कि उसके स्टूडेंट्स उसे सरपास कर देंगे। और आपको ये चैप्टर कैसा लगा और अगर आपको ये कोई थ्योरी वगैरह आपके दिमाग में है तो कमेंट्स में उसे ज़रूर बताना। और जाने से पहले इस वीडियो को लाइक भी कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद और जय श्री राम।